तो आज का ये वीडियो एक अनबॉक्सिंग वीडियो है। एक रुपये का एक सिक्का मैंने ख़रीदा है, फेसबुक से ही ख़रीदा है। एक रुपये का एक रेयर सिक्का अपने कलेक्शन के लिए। और इसके बारे में, अनबॉक्सिंग वीडियो के बारे में मैंने कल के वीडियो में भी कहा था, साइड स्क्रीन में आप देख देख रहे हैं। और इस वीडियो को मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए, क्योंकि इसीलिए मैं आपको ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं क्योंकि जब मैंने चेक किया तो मैंने देखा इस वीडियो का जो नोटिफिकेशन है सबके पास पहुंचा नहीं है। इसीलिए मैं आज के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में इस वीडियो का जो साइड स्क्रीन में है, थंबनेल आप देख रहे हैं, इस वीडियो का ब्लू कलर में लिंक होगा। आज के इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मैं पिन कर दूंगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके इस वीडियो को डायरेक्ट देख सकते हैं। दो अलग अलग सिक्के के बारे में इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेगा और दोनों ही जो सिक्के हैं, कॉइन हैं, दोनों ही यूनिक कॉइन है और रेयर जानकारी आपको देखने को मिलेगा। तो आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अनबॉक्सिंग करूंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा भी कौन सा वो एक रुपये का रेयर सिक्का है जो मैंने फेसबुक से ख़रीदा है, और मैं प्राइस भी आपको बताऊंगा। उसके साथ मैं ये भी बताऊंगा ये सिक्का मैंने क्यों ख़रीदा है, आपको ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए, कलेक्शन में रखने से अगले छः महीने में या एक साल में इस सिक्के का प्राइस कहाँ तक जा सकता है, वो भी मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा। तो आइए सबसे पहले फटाफट इस जो अनबॉक्सिंग है, पैकेट है, ओपन कर लेते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना सबसे पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. तो दोस्तों अनबॉक्सिंग हो गया है और आप देख रहे हैं एक रुपये का एक सिक्का स्टील का। इस सिक्के के बारे में जानकारी देने से पहले एक और सिक्के के बारे में मैं आपको बता देता हूं। सडनली आज ही मैंने फेसबुक में देखा और मुझे थोड़ा सा यूनिक लगा ये सिक्का, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप साइड स्क्रीन में आप देख सकते हैं 25 पैसे का एक सिक्का गेंडे वाला, जो छोटा वाला गेंडे वाला सिक्का आया था 25 पैसे का, उसी के सिक्के का रिवर्स साइड आप देख रहे हैं। अब इस सिक्के में जो डेट है, मिंट ईयर है और जो मिंट मार्क है, वहाँ पर अगर आप देखते हैं तो देखिए मिंट ईयर है 1994, लेकिन डबल डबल आया है। मिंट मार्क जो है वो स्टार मिंट मार्क है, हैदराबाद मिंट का, वो भी देखिए डबल है। और ये जो यूनिक एरर टाइप है मुझे बहुत ही पसंद आया। पूछने से पहले ही ये सोल्ड हो गया था, मतलब प्राइस पूछने से पहले ही फेसबुक में ये सिक्का सोल्ड हो गया था, लेकिन मुझे यूनिक लगा और मैं आपको इसीलिए ये सिक्का दिखा रहा हूँ। अब जो बात मैं आपको बोलने जा रहा हूँ, प्लीज़ थोड़ा सा आप ध्यान से सुनिए, नोट कीजिए। ऐसे जो एरर आप देख रहे हैं ये 25 पैसे में आप देख रहे हैं, लेकिन ऐसे एरर आपको किसी भी सिक्के में देखने को मिल सकता है, चाहे वो पाँच रुपये हो, दस रुपये हो, बीस रुपये हो, एक रुपये हो, पच्चीस पैसे, दस पैसे, बीस पैसे, पाँच पैसे, किसी भी सिक्के में ऐसे एरर आपको देखने को मिलेगा।
जैसे इस सिक्के में आप देख रहे हैं डबल स्टार हैदराबाद मिंट का और डबल डबल ईयर 1994 के ऊपर देखिए फिर से एक बार स्ट्रक हुआ है 1994। और ये ऐसे जो एरर सिक्के हैं आपको आम चलन में जनरल सर्कुलेशन में भी मिल सकता है, जनरल सर्कुल में जनरल सर्कुलेशन से ही मिलता है ऐसे सिक्के। इसका जो कंडीशन है आप देख रहे हैं, यूज्ड कंडीशन है, यूएनसी कंडीशन नहीं है, लेकिन फिर भी इसी जो ये जो कंडीशन है इसी कंडीशन में इस सिक्के का कीमत सेलर को शायद मेरे ख्याल से मिला होगा वन थाउजेंड रुपीज़ से वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में, या फिर थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे हो सकता है, लेकिन अप्रॉक्स जो प्राइस है मेरे हिसाब से वो वन थाउजेंड से वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। जैसे कि मैंने कहा किसी भी सिक्के में आपको ऐसे एरर देखने को मिल सकता है, तो थोड़ा सा जब भी कोई सिक्का आपके हाथों में आए पहले थोड़ा सा समय लीजिए, थोड़ा सा चेक कीजिए उस सिक्के में कोई एरर है या नहीं, ऐसे डबल स्ट्रोक वाला ये एरर है या फिर नहीं, या फिर कोई मिसप्रिंट है। बहुत बहुत डिफरेंट टाइप के एरर होते हैं, तो आपको ये चेक करना ज़रूरी है। और दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा एक रुपये का ये सिक्का कौन सा है। तो एक रुपये का ये सिक्का है international year of the family 1994 का सिक्का। अब दोस्तों जो फोल्डर है, फोल्डर के ऊपर ही आप देख सकते हैं सेलर ने लिखा हुआ है नोएडा मिंट। इस सिक्के के बारे में मैंने पहले भी एक दो वीडियो बनाया है, अपलोड भी किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ये सिक्का खास है, ये जो international year of the family 1994 में इशू किया गया था भारत के दो अलग-अलग मिंट से, बॉम्बे और नोएडा। और दोनों मिंटों में से बॉम्बे मिंट का जो सिक्का है वो, दोनों मिंटों में से नोएडा मिंट का जो सिक्का है वो आज की डेट में रेयर कैटेगरी में आता है। यहाँ पर मैं देखिए जूम कर रहा हूँ और यहाँ पर देखिए 1994 के नीचे नोएडा मिंट का जो बिग डॉट मार्क होता है वो आप देखिए यहाँ पर है, इसलिए मैंने इस सिक्के को खरीदा है। और बाकी जो कंडीशन ये भी आप देख सकते हैं। यूएनसी तो नहीं है, यूएनसी मिलना बहुत ही मुश्किल होता है, यूएनसी नहीं है, लेकिन अदर्स जो कंडीशन है जैसे ये जो वर्ड्स है, एक एक वर्ड्स देखिए क्लियर है, घिसा नहीं है, घिसा पीटा नहीं है, इसीलिए मैंने इसी को खरीदा है। और ख़ास तौर पे एक और बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, 1994 ये जो सिक्का है नोएडा मिंट का, ये मिंट मार्क जो है वो अगर यूज्ड कंडीशन होता है तो सबसे पहले ये जो मिंट मार्क है ये घिस जाता है, लेकिन ये जब मैंने देखा फेसबुक में कि ये मिंट मार्क एकदम क्लियर है तो मैंने इस सिक्के को खरीदा और अपने कलेक्शन के लिए। बाकी जो ओवर साइड का जो डिटेल्स है वो भी क्लियर डिटेल्स है। जैसे कि मैंने कहा यूएनसी तो नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए फेस का कंडीशन अशोका लायन के या फिर सत्यमेव जयते या फिर वन देखिए घिसा नहीं है कहीं पर भी। कलेक्शन के लिए ये सिक्का अच्छा है। और आज की डेट में इस सिक्के का प्राइस अगर फाइन कंडीशन में है तो लगभग दो सौ रुपये के आसपास फाइन कंडीशन में, मतलब ये घिसा कंडीशन में।
और अगर वेरी फाइन या फिर वेरी फाइन प्लस कंडीशन में है तो लगभग 400 से 500 रुपये। ये जो कंडीशन मैंने ख़रीदा है extra fine plus condition, A U N C नहीं है, एक्स्ट्रा फाइन प्लस कंडीशन है, तो ये सिक्का मुझे पड़ा नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, उसके साथ फिफ्टी रुपीज़ शिपिंग, मतलब टोटल वन थाउजेंड रुपीज़। मैंने सेलर से कोई भी बार्गेनिंग नहीं किया था, क्योंकि नोएडा मिंट का ये सिक्का international year of the family वाला आसानी से मिलता नहीं है। फेसबुक में भी अगर आप ढूंढेंगे तो आपको अच्छे कंडीशन का मिलना आज की डेट में बहुत ही मुश्किल है। अगर ये सिक्का यूएनसी कंडीशन में होता तो लगभग आज की डेट में इसका प्राइस है टू थाउजेंड रुपीज़। अगर आप coin book में देखेंगे तो इसका प्राइस आपको देखने को मिलेगा वन थाउजेंड रुपीज़ या फिर वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास, या फिर वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच में। लेकिन एक्चुअल में मैं हमेशा कहता हूँ बुक वैल्यू जो होता है सिक्के के मामले में, वो उसके साथ ग्राउंड जो प्राइस है, ग्राउंड जो प्राइस का जो रियलिटी है वो मैच कभी भी नहीं करता है, कभी भी मतलब कभी भी नहीं करता है। बुक में अगर किसी सिक्के का प्राइस यूएनसी में वन थाउजेंड है तो आपको फेसबुक हो गया या फिर अदर्स किसी भी वेबसाइट में आपको देखने को मिलेगा वही सिक्का दो हज़ार का, तीन हज़ार का, या फिर सेल करते हुए या फिर बाई करते हुए। तो बुक वैल्यू कोई भी एमआरपी नहीं है। बुक वैल्यू के साथ आप अगर कॉइन खरीदने जाएंगे या फिर सेल बाई करने जाएंगे या फिर सेल करने जाएंगे तो वो दोस्तों ग्राउंड प्राइस से मैच नहीं करेंगे, नहीं करेगा। बुक जो होता है वो बस समझने के लिए ठीक ठाक है कौन सा सिक्का स्कैस है, रेयर है, प्राइस का जो एस्टिमेटेड वैल्यू है वो आपको पता चलता है, लेकिन रियल वैल्यू पता नहीं चलेगा। Every day, every week, every month सिक्के का जो प्राइस है वो अप डाउन होता रहता है। डायनेमिक मार्केट है ये, और ये आपको हमेशा से ही शुरू से ही देखने को मिलता है, ऐसे ही ऊपर नीचे सिक्के का प्राइस होता है। तो दोस्तों ये था आज का ये वीडियो। मेरा ये कलेक्शन आपको कैसा लगा, और आपके कलेक्शन में अगर 1994 international year of the family वाला ये सिक्का नोएडा मिंट का है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप फेसबुक में एक बार सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं, ढूंढ सकते हैं और ये सिक्का आप कलेक्ट ज़रूर कीजिए। अब मैं आपको बताऊंगा इस सिक्के का फ्यूचर क्या है। फ्यूचर बहुत ही अच्छा है। अगले एक दो साल में ऐसे सिक्का मिलना और भी मुश्किल हो जाएगा। रेयर सिक्के खरीदिए। मैं हमेशा कहता हूं पैसे देकर आपको अगर खरीदना है या तो यूएनसी खरीदे या फिर अच्छे कंडीशन का खरीदे। ये जो सिक्का है ये यूएनसी कंडीशन में जैसे कि मैंने कहा मिलना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन ये जो कंडीशन है अच्छा कंडीशन है, बस घिसा पीटा नहीं है, आपने भी देखा है घिसा पीटा नहीं है, स्क्रैचेस नहीं है, तो इसीलिए मैंने इस सिक्के को खरीदा है।
आपका अगर कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate Numispage dot in. दोस्तों अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए, मेरे साथ रहिए, न्यूज़ पेज साथ के रहिए और ऐसे ही जानकारी मैं आपके लिए एवरी डे लाने की कोशिश करता रहूँगा। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।